दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल ग्लोबल शेयर में। आज हम आपको इस video में बताने जा रहे हैं, जैसे आप अपने मोबाइल से अगर बोर आ चुके हैं गैलरी से, अपनी गैलरी के डिज़ाइन से, जैसे ये मेरी गैलरी है, इसमें ये डिज़ाइन चलता है, ये मेरा एमआई का मोबाइल है। हम इसे बंद कर देंगे एप्लीकेशन को। अब हम आपको एक आज नई एप्लीकेशंस के बारे में बताएंगे। ये देखिए, यहाँ पर आपको टाइप करना है 3D gallery. 3D gallery type करने के बाद आप अपनी गैलरी का डिज़ाइन चेंज कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन है टीवी के गैलरी, यानी कि एक 3D gallery application से आप इसको इंस्टॉल करेंगे। ये मैंने पहले से ही अपने मोबाइल में इंस्टॉल की हुई है, क्योंकि मैं अपने डिज़ाइन से, जो मेरे मोबाइल की गैलरी का डिज़ाइन था, उससे कुछ बोर आ गया था और मैं सोच रहा था अपना मोबाइल भी चेंज करने के लिए, लेकिन फिर मैंने सोचा इसी में कुछ करके देखते हैं। फिर मैंने ये एप्लीकेशन इंस्टॉल की तो ये मुझे बहुत ही अच्छी लगी। अब देखिए, ये एप्लीकेशंस मेरे मोबाइल में है, ये मैंने इंस्टॉल की हुई है। इसमें देखिए कितने तरीके से एप्लीकेशंस आती है, कितने अच्छे तरीके से। यहाँ पर फ़ोटो खुल जाते हैं और यहाँ पर इस तरीके से आप इसे चला सकते हैं। यहाँ पर आप एक काम और भी कर सकते हैं, इसे ऐसे रन कर सकते हैं, फिर इसे हम रोक देंगे तो ये खुद नहीं चलता है, फिर से ऐसे चलाना होता है। थ्री डी मोड में भी हम इसे ले सकते हैं ऐसे, ये इसमें ऊपर घूम कर आती है और अब हम इसे चला देंगे तो ये अपने आप ही चलती चली जाएगी ऐसे। वो बहुत डिज़ाइन है इसमें, काफ़ी डिज़ाइन इसमें हैं। ये देखिए, इस तरीके से भी कर सकते हैं, इस तरीके से भी आप इसे कर सकते हैं, इस तरीके से भी आप इसे कर सकते हैं। ये देखिए, इसमें कितने प्रकार के डिज़ाइंस आपके लिए आते हैं। इस तरीके से भी हम इसे कर सकते हैं। मतलब कुल मिलाकर इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइंस हमारे लिए आते हैं। ये देखिए, इस तरीके से आप इसे चला सकते हैं। यहाँ पर कुछ सेटिंग है, शो हिडन, यहाँ पर आपको पिन सेट करना होता है अपना, फिर आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर इसके बाद कैमरा है, ऑल फोटो है, slide show, slide show photo, show stickers, enable auto hide, बहुत सारी सेटिंग है, ये आप कर सकते हैं। ख़रीदना होता है इसमें बहुत सारी, तो इस तरीके से आप अपनी यहाँ से सेटिंग भी कर सकते हैं। यूज़र इंटरफेस कैसा लगाना है आपको, थ्री डी स्टाइल कैसा रखना है, ट्रांजिशन स्पीड कितनी रखनी है, कम रखनी है, ज़्यादा रखनी है, ये भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं और इन्हें एक्सेस कर सकते हैं। ये जो बटन है, photo select animation, three D style on double tap, ये इस तरीके से होता है। तो अगर आपको ये video पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाल रंग के घंटी के बटन को भी दबाएं और नई नई video के लिए हमारे चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।